हेलो एन वेलकम फ्रेंट्स मेरा नाम है अभी कुमार और आप देख रहें यूटूब चैनल इंडिया जोलट और आज का वेकेंसी है वेसे अभियार्थियों के लिए है जिन्होंने सी टेट या ए स्टेट मतलब स्टेट टीचर इलिडिवी टेट पास किया हुआ है क्योंकि डिरेक्ट रिक्वयर्बेंट निकाला गया है असिस्टेट टीचर के लिए इंग्लिस मीडियाम प्रैमरी अस्कुल में तो चलिए फ्रेंट से डिटेल में जानते हैं इस वेकेंसी के बारे में लेकिन डिटेल में जानने से पहले आपसे बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्रिप्या चैनल सब्सक्राइब कर लिजे और वीड तो फ्रेंड्स अभी हम आ चुके अशिस्टेंट टीचर के ओफिसियल लोटिकेशन के उपर जो बोर्ड ने पॉब्लिस किया है तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि अशिस्टेंट टीचर के लिए अप्लैस कैसे करना है तो यहां बताया गया है कि आवेदन सिर्फ ओनलैन फॉम फिल ही करना है और अवेदन करने का समय जो है वह है अस्टार्टिंग डेट 31 जनवरी 2019 से लेकर 18 मार्च 2019 तक अंतिमति थी है इसके बाद ओनलैन अप्लिकेशन फिल करने का लिंक डिशेवल कर दिया जाएगा और क्यालिफिकेशन जो है वह कम से कम 12 पास होना अनिवारी है तता साथ में 2 साल का डिप्लोमा डी एड या बीएड का सर्टिफिकेट होना अनिवारी है और साथ में किसी भी राज्य से ट्रेट पास या सीटेट पास होना चाहिए एज लिमिर जो है वह मिनिमम अठारा साल और मेक्सिमम ट्वेंटिफाव इर्स सेलरी आपको वावन सो रुप्या से लेकर बीस जार दो सो रुपया तक दिया जाएगा पलस अठाइस सो रुपया का ग्रेंट पे दिया जाएगा और असिस्टेंट टीचर के लिए टोटल प अपडेट के साथ पसंद आया होगा और आपको पूर्न जानकारी मिल गई होगी और अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी प्रस्न हो तो आप हमें कमेंट कर जरूर पूछ सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक जरूर करके जाना और एकजाम प्रिपरेशन और जोब रिलेटेड नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए इंडिया जोबलर चैनल सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को क्लिक करना बिलकुल न भूले थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो